पाठ अठारह पत्र लेखन letter writing. दूर रहने वाले संबंधियों, मित्रों, परिचितों और कभी-कभी अपरिचितों तक को संदेश भेजने हेतु तथा उनका कुशल क्षेम जानने हेतु पत्र लिखने की आवश्यकता होती है। पत्र के माध्यम से अनेक कार्य सरलता से और कम परिश्रम में ही हो जाते हैं। पत्रों के प्रकार। पत्र दो प्रकार के होते हैं। एक, औपचारिक पत्र। दो, अनौपचारिक पत्र या निजी पत्र। एक, औपचारिक पत्र। ये पत्र उन लोगों को लिखे जाते हैं जिनसे हमारा रिश्ता नाता नहीं होता। किसी कार्य या उद्देश्य की पूर्ति के लिए ये पत्र लिखे जाते हैं, जैसे प्रधानाचार्य जी को, संपादक को या प्रकाशक को पत्र। दो, अनौपचारिक पत्र या निजी पत्र। ऐसे पत्र प्रायः सगे संबंधियों, मित्रों व प्रियजनों को लिखे जाते हैं। इन पत्रों में उनका हाल चाल पूछा जाता है और अपने बारे में बताया जाता है। पत्र लिखते समय ध्यान देने योग्य बातें। एक अच्छा पत्र लिखने के लिए हमें निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए। पत्र की भाषा सरल और सहज होनी चाहिए। वाक्य छोटे-छोटे एवं स्पष्ट होने चाहिए। विराम चिन्हों का प्रयोग सावधानी पूर्वक करना चाहिए। पत्र में उचित स्थान पर पत्र लिखने वाले का अपना नाम, पता, दिनांक और पत्र पाने वाले का नाम, पता, पिन कोड सहित स्पष्ट रूप से लिखना चाहिए। औपचारिक पत्रों में विषय जरूर लिखना चाहिए। पत्रों में द्विअर्थी शब्दों व वाक्यों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। औपचारिक पत्र का प्रारूप। पत्र भेजने वाले का पता, शहर, पिन कोड, दिनांक, जिसे पत्र लिखा जा रहा है उसका पद, नाम, पता, शहर, पिन कोड, विषय, एक पंक्ति में संक्षिप्त विषय, संबोधन, छोटे-छोटे दो तीन अनुच्छेदों में विषय वस्तु, धन्यवाद, समापन, नाम एवं हस्ताक्षर। औपचारिक पत्रों के कुछ उदाहरण देखिए। एक, बीमार होने पर प्रधानाचार्य को दो दिन के अवकाश के लिए प्रार्थना पत्र लिखिए। 106 एक जोन सोसाइटी, पीतमपुरा, दिल्ली एक एक शून्य शून्य तीन चार, दिनांक 10 सितंबर। प्रधानाचार्य जी, Queen Mary's School, Rohini, Delhi एक एक शून्य शून्य आठ पाँच। विषय, दो दिन के अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र।
महोदया, सविनय निवेदन यह है कि मैं आपके विद्यालय में कक्षा पाँच सा में पढ़ती हूँ। मुझे पिछले दो दिनों से बुखार है। डॉक्टर ने दो दिन आराम करने की सलाह दी है। इसी कारण मैं दिनांक 10 और 11 सितंबर को विद्यालय नहीं आ सकूँगी। अतः आप मुझे इन दो दिनों का अवकाश प्रदान करने की कृपा करें। धन्यवाद। आपकी आज्ञाकारिणी शिष्या, क ख ग, कक्षा पाँच स। दो, वैष्णो देवी यात्रा पर जाने के लिए चार दिन के अवकाश हेतु प्रधानाचार्य को पत्र लिखिए। तीन सौ तेरह बटे इक्यानवे सी, इंद्रपुरी, नई दिल्ली, एक एक शून्य शून्य दो तीन, दिनांक ग्यारह मई, प्रधानाचार्य जी, केंद्रीय विद्यालय, सरस्वती विहार, दिल्ली। विषय, चार दिन के अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र। महोदय, सविनय निवेदन है कि मैं कक्षा पाँच ब का छात्र हूँ। मैं अपने परिवार के साथ वैष्णो देवी की यात्रा पर जाना चाहता हूँ। बारह मई को मुझे परिवार सहित वैष्णो देवी दर्शन के लिए निकलना है। इसलिए मैं बारह मई से पंद्रह मई तक विद्यालय में उपस्थित नहीं हो सकूँगा। आपसे अनुरोध है कि मुझे चार दिनों का अवकाश प्रदान करने का कष्ट करें। मैं आपका अत्यंत आभारी रहूँगा। धन्यवाद। आपका आज्ञाकारी शिष्य, क ख ग, कक्षा पाँच ब। तीन, पुस्तक विक्रेता को पुस्तकें मंगवाने के लिए पत्र लिखिए। एक सौ चौदह बटा पाँच सौ बारह डी ब्लॉक, इंद्रप्रस्थ कॉलोनी, नई दिल्ली, एक एक शून्य शून्य तीन छह, दिनांक छह अगस्त। प्रबंधक महोदय, ब्लू प्रिंट एजुकेशन, ए सैतीस, सेक्टर तिरसठ, नोएडा, दो शून्य एक तीन शून्य एक। विषय, पुस्तकें मंगवाने के लिए पत्र। महोदय, मैं कक्षा पाँच की छात्रा हूँ। मुझे आपके द्वारा प्रकाशित पुस्तकें पढ़ना बहुत पसंद है। कृपया निम्नलिखित पुस्तकें मेरे पते पर भेजने का कष्ट करें। ध्यान रहे, पुस्तकें साफ सुथरी और नए संस्करण की हों। अग्रिम राशि के रूप में मैं पाँच सौ रुपए भेज रही हूँ। एक, व्याकरण पुष्प, भाग पाँच, एक प्रति। दो, क्रिएटिविटी एंड बियॉन्ड, एक प्रति। तीन, संस्कृत मित्रम, भाग दो, एक प्रति। चार, द ग्रामर कनेक्ट, एक प्रति। धन्यवाद। भवदिया क ख ग।
चार, प्रधानाचार्य को खेल सामग्री की कमी दूर करने हेतु प्रार्थना पत्र लिखिए। बी इकतीस, राजेंद्र नगर, झांसी। दिनांक पाँच फरवरी। सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य महोदय, क ख ग विद्यालय, झांसी। विषय, खेल सामग्री की कमी दूर करने हेतु प्रार्थना पत्र। मान्यवर, सविनय निवेदन यह है कि मैं कक्षा पाँच ब का छात्र हूँ। हमारे विद्यालय में खेल सामग्री का अभाव है, जिसके कारण सब बच्चों को खेलने का अवसर नहीं मिल पाता। आपसे प्रार्थना है कि खेल सामग्री की समुचित व्यवस्था करने की कृपा करें। धन्यवाद। आपका आज्ञाकारी शिष्य सुमित तोमर, कक्षा पाँच ब। अनौपचारिक पत्र का प्रारूप, पत्र भेजने वाले का पता, शहर, पिन कोड, तिथि, संबोधन, अभिवादन। छोटे छोटे दो से तीन अनुच्छेदों में विषय वस्तु समापन, नाम, हस्ताक्षर। अनौपचारिक पत्रों के कुछ उदाहरण देखिए। एक, अपने मित्र को अपने जन्मदिन पर आमंत्रित करते हुए एक पत्र लिखिए। एक सौ इक्यावन प्रीत विहार, पूर्वी दिल्ली, एक एक शून्य शून्य नौ दो, दिनांक 26 अप्रैल। प्रिय मित्र अंकुर, सप्रेम नमस्कार। तुम्हें यह जानकर प्रसन्नता होगी कि इस वर्ष भी 10 मई को मैं अपना जन्मदिन उत्सव बैंक्वेट में मना रहा हूँ। पिछले वर्ष तुम्हारे न आने से कार्यक्रम फीका हो गया था। इस बार निराश मत करना। जन्मदिन पर मैंने अपने कुछ खास मित्रों को ही बुलाया है। इस अवसर पर रंगारंग कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। तत्पश्चात केक काटा जाएगा और सहभोज होगा। मुझे आशा है कि तुम परिवार सहित आकर इस कार्यक्रम की शोभा बढ़ाओगे। तुम्हारा मित्र क ख ग। दो, अपने नए विद्यालय का वर्णन करते हुए दादाजी को पत्र लिखिए। जी डी गोयनका छात्रावास, सोहना, गुड़गांव, हरियाणा। दिनांक 27 अप्रैल। आदरणीय दादाजी, सादर चरण स्पर्श। आज मुझे आपकी बहुत याद आ रही थी कि आपका पत्र प्राप्त हुआ। सभी समाचार जानकर प्रसन्नता हुई। मैं आपको अपने नए विद्यालय के बारे में बताना चाहता हूँ। दादाजी, मेरा नया विद्यालय हर तरह से अच्छा है। इसकी इमारत तीन मंजिला है और सभी कमरे बड़े तथा साफ सुथरे हैं। विद्यालय के चारों ओर का दृश्य बहुत मनमोहक है।
यहाँ खेल का बड़ा मैदान और तरणताल भी है। विद्यालय के प्रधानाचार्य और सभी अध्यापक अध्यापिकाएँ अनुभवी और मिलनसार हैं। यहाँ समय-समय पर संगीत, कला, नाटक, भाषण, वाद विवाद जैसी अनेक प्रतियोगिताएँ आयोजित की जाती हैं। यहाँ का अनुशासन बहुत अच्छा है। मेरे कुछ अच्छे मित्र बन गए हैं जो मेरा बहुत ध्यान रखते हैं। आप अपना और दादी जी का ध्यान रखिएगा और समय मिलते ही मुझसे मिलने अवश्य आइएगा। मेरी ओर से दादी जी, माता जी और पिताजी को चरण स्पर्श। आपका आज्ञाकारी पोता। क ख ग। तीन। कविता प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार पाने पर छोटी बहन को बधाई पत्र लिखिए। ए एम ब्लॉक दो सौ चौंतीस, अशोक विहार, दिल्ली एक एक शून्य शून्य तीन चार। दिनांक इकतीस अगस्त। प्रिय वासवी, खुश रहो। आज ही तुम्हारा पत्र मिला। मुझे यह पढ़कर बहुत प्रसन्नता हुई कि तुमने पहली बार मंच पर कविता पाठ किया और प्रथम पुरस्कार प्राप्त किया। मुझे पहले से ही तुम पर भरोसा था। तुम्हें इस सफलता पर बहुत बहुत बधाई। मुझे आशा है कि आगे भी तुम ऐसे ही पुरस्कार जीतती रहोगी और माता-पिता सहित हम सबका नाम रोशन करोगी। तुम्हारी दीदी क ख ग। चार। रुपए मंगवाने हेतु पिता को पत्र लिखिए। क ख ग छात्रावास, यमुना नगर, दिनांक 20 दिसंबर। पूज्य पिताजी, सादर चरण स्पर्श। ईश्वर की कृपा से मैं यहाँ कुशल व प्रसन्न हूँ। कल ही आपका पत्र मिला। समाचार जानकर खुशी हुई और आप सभी की याद ताज़ा हो गई। आपने मेरे शीतकालीन अवकाश के बारे में जानना चाहा है। इस शीतकालीन अवकाश में विद्यालय से छात्रों का एक दल दक्षिण भारत भ्रमण के लिए जा रहा है। मैं भी इस भ्रमण कार्यक्रम में उनके साथ जाने का विचार कर रहा हूँ। इसके लिए आपकी अनुमति अनिवार्य है। इस हेतु पंद्रह सौ रुपए की भी आवश्यकता होगी। अतः अपनी अनुमति के साथ पंद्रह सौ रुपए का मनी ऑर्डर भेजने की कृपा करें। पूज्या दादी जी एवं माता जी को मेरा चरण स्पर्श कहना। आपका आज्ञाकारी पुत्र आ ब स। आओ दोहराएँ। पत्र सूचना के प्रमुख साधन हैं। पत्र दो प्रकार के होते हैं, औपचारिक तथा अनौपचारिक पत्र।